Hey everyone, this is Purushottam here, welcoming you to Genius Academics. So today we have reached on fourth part of our session on life processes. और अब तक अगर आपने हमारे प्रीवियस सेशंस को नहीं देखा है then don't worry, link मैंने नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, तो आप उधर से भी जाके हमारे प्रीवियस सेशंस को चेक कर सकते हो। So let's start our today's session on life processes chapter part 4। तो प्रीवियस सेशन में हमने क्या देखा था? प्रीवियस सेशन में हमने न्यूट्रिशन इन अमीबा को बहुत ही अच्छे तरीके से समझा था और ये भी जाना था कि यदि ये बोर्ड बोर्ड्स में आ जाता है 5 मार्क्स के लिए तो आपको कौन-कौन से पॉइंट्स मेंशन करने हैं, और वो नोट्स मैंने आपको उस स्लाइड में दिए थे, उस वीडियो के स्लाइड में, तो आप चेक कर सकते हो पार्ट 3 वीडियो। ओके, उसमें हमने इसे बहुत ही अच्छे से चेक किया है। तो आज का हमारा ये सेशन होने वाला है न्यूट्रिशन इन Paramoecium, जिसे हम बहुत ही अच्छे से समझेंगे और ये भी जानेंगे कि बोर्ड में यदि ये आ जाता है तो आपको कौन-कौन से पॉइंट्स मेंशन करने हैं for scoring 100% in biology. So let's start. So first of all, what is paramecium? Paramecium है क्या? तो Paramoecium हमारा एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो हमारा कहाँ पाया जाता है? पानी में पाया जाता है, वाटर में पाया जाता है। ये आपका हो गया फर्स्ट पॉइंट। दूसरा, इसका डेफिनाइट शेप होता है। डेफिनाइट यानी कि फिक्स शेप होता है, ये अमीबा की तरह अपने शेप को चेंज करता नहीं है। तो इसको हम क्या सेकंड पॉइंट लिखेंगे, इट हैज डेफिनाइट शेप। और third point, food is taken from a specific spot called oral cavity. यानी कि ये देखिए आप, ये आपको दिख रहा है, ये क्या है? ये इसका ओरल कैविटी है, यानी कि ये कहीं से भी फूड को अपने अंदर लेगा नहीं, ये एक स्पेसिफिक स्पॉट से लेगा, एक जो है ना स्पेसिफिक जगह से ये लेने वाला है फूड को अपने अंदर, बॉडी के अंदर। उसे हमने क्या नाम दिया है? उसे हमने ओरल कैविटी नाम दिया है। ये देख लीजिए, ये जो है ये क्या है हमारा ओरल कैविटी, ये हमारा Paramoecium का ओरल कैविटी है। फिर फोर्थ पॉइंट है हमारा, it is covered by small hair like structure called cilia. ये देखिए, इसके पूरे बॉडी के आउटर लाइनिंग पे आपको क्या दिख रहा है? हेयर जैसे पूरा स्ट्रक्चर दिख रहा है, हेयर, हेयर लाइक स्ट्रक्चर ये पूरे बॉडी पे है इसके। तो इसे हमने क्या नाम दिया है? इसे हम साइंटिफिक टर्म में क्या बोलते हैं? सीलिया। तो ये भी आपको याद रखना है। और, और हम मैंने क्या बताया, ये जो है ये क्या है उसका ओरल कैविटी या फिर ओरल ग्रूव। आप ओरल कैविटी याद रखो। इधर से ये क्या करेगा, ओरल कैविटी से अपने फूड को अंदर लेगा। जैसे हम माउथ से लेते हैं ना, ये क्या करेगा, ये अपने ओरल कैविटी की मदद से फूड को इनटेक करेगा। और ये जो मूव करता है, ये कैसे मूव करता है? With the help of cilia. जैसे हम अपने पैरों से मूव करते हैं ना, और अमीबा कैसे मूव करता है? With the help of pseudopodia. चलो थोड़ा रिवाइज भी हो गया अमीबा का भी। और हमारा Paramoecium कैसे मूव कर रहा है? With the help of air like, hair like structure, not air like, hair like structure, जिसे हमने क्या नाम दिया है? सीलिया। ओके, तो जिस तरीके से हमने अमीबा के बारे में पढ़ा था कि कुछ स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं उसको nutrition परफॉर्म करवाने के लिए, जैसे कि अमीबा सबसे पहले खाना खा रहा था, फिर इनटेक कर रहा था, उसके बाद वो डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स को फॉलो कर रहा था। वैसे ही हमारा paramoecium में भी ये सारे स्टेप्स स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि ingestion, digestion, absorption, assimilation and egestion. ये सभी स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं किस लिए? Nutrition को परफॉर्म करवाने के लिए हमारे paramoecium में। और ये सारे points को आपको नोट करते हुए चलना है और बोर्ड में अगर ये आ जाता है तो आपको समझ के उस पॉइंट से लिख देना है for scoring 100% in biology. So first step आता है हमारा Ingestion. Ingestion में क्या होता है? Paramoecium जो है वो सिलिया की मदद से, सिलिया यानी कि मैंने आपको बताया था सिलिया क्या होता है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो हमने देखा था ना, पूरा जो है वो paramoecium के आउटर लेयरिंग जो सेल मेम्ब्रेन था उसके पूरे ऊपर क्या थे, एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर थे जिसको हमने क्या नाम रखा था, क्या नाम दिया था हमने उसका, सिलिया। ओके, ये हमें याद रखना है, साइंटिफिक टर्म है। तो paramoecium जो है वो सिलिया की मदद से क्या करता है, फूड पार्टिकल को अपने बॉडी के इनसाइड ले लेता है। ये हो गया फर्स्ट स्टेप। फिर आता है हमारा digestion. Food gets digested in food vacuole by digestive enzymes. Digestive enzymes मतलब uh, मैं बता देता हूँ, वैसे मैंने पहले वीडियोस में भी बता दिए हैं, बट अगर आपको याद नहीं है तो एक बार दोबारा बता देता हूँ कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स वो होते हैं जो हमारी बॉडी जो है या फिर कोई भी ऑर्गेनिज्म की बॉडी जो है वो फूड को ब्रेक डाउन डाइजेस्ट करने के लिए कुछ जूसेस को रिलीज करती है ताकि उसका ब्रेक डाउन हो सके, वो डाइजेस्ट हो सके। उसे हम क्या नाम देते हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम्स। ह्यूमंस में भी बहुत सारे ऐसे डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं जिसे हम नेक्स्ट लेक्चर में बहुत ही अच्छे से कवर करने वाले हैं। तो वैसे ही हमारा paramoecium paramoecium में भी होता है। Food gets digested in food vacuole by digestive enzymes. फिर इसके बाद आता है हमारा थर्ड पॉइंट, Absorption. अब जो डाइजेस्टेड फूड होता है वो डिफ्यूजन की मदद से जो है साइटोप्लाज्म में ट्रांसफर हो जाता है। डिफ्यूजन यानी कि हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में सब्सटेंस मूव कर जाता है। तो जो भी हमारा फूड डाइजेस्ट हुआ है वो कैसे जाएगा paramoecium के बॉडी के अंदर, वो फूड वैक्यूल से, तो वो कैसे जाएगा, with the help of diffusion. Diffusion की मदद से जो भी उसका डाइजेस्ट हो गया है फूड वो उसके बॉडी में ट्रांसफर हो जाएगा। फिर आता है हमारा फोर्थ स्टेप, assimilation. Assimilation यानी कि the digested food diffuses into cytoplasm and is used by the cell. अब जो फूड डाइजेस्ट होके एब्जॉर्ब हो गया बॉडी में, उसको बॉडी यूज करेगी ना ताकि वो डिफरेंट Life Processes को परफॉर्म कर सके, वो कुछ भी अलग अलग काम कर सके, तो उसके लिए तभी तो उसने खाना खाया है। तो वो क्या करेगी, उसकी बॉडी जो है या फिर वो सेल जो है वो क्या करेगी, उसको यूटिलाइज करेगी जो डाइजेस्टेड फूड है उसको। तो उसे हमने क्या नाम दे दिया, एसिमिलेशन। फिर हमारा फाइनल प्रोसेस आता है Egestion. Egestion यानी कि जो भी अब उसका अनडाइजेस्टेड वेस्ट रह गया वो paramoecium क्या करता है, अपने बॉडी से बाहर उसको भेज देता है, रिलीज कर देता है। तो ये सभी स्टेप्स हमारे इसी के साथ कंप्लीट हो गए।
So the question of the day is, Paramecium is covered by small hair like structure called dash, and your options are first cilia, second option pseudopodia, third option oral groove. और ये तीनों में से आपको मोस्ट सूटेबल आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। So our upcoming session is on one of the most important topic in standard 10 biology, nutrition in human. और इस टॉपिक से बहुत ही गुड लेवल ऑफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन में। तो मैं पूरा ध्यान रखूंगा कि आपको एक एक पॉइंट समझ में आ जाए न्यूट्रिशन इन ह्यूमन के बारे में। और ये वीडियो आ रही है बहुत ही जल्द, तो आपको क्या करना है, आपको बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि ये वीडियो आप तक टाइम से पहुंच सके और आप अपने मार्क्स पक्के कर सको। So meet you in the next session. Bye bye.